भारत की इस लड़ाई में 130 करोड भारती है आधर्णिय प्रधान मंत्री मोदी जी के नित्रित्तों में पूरी तत्परता के साथ करोना को परास्त करने के लिए लगा हुआ है ये अब तक के सबसे बड़ी अभ्यान का हिस्सा हम इसे मान सकते हैं उतर प्रदेश के अंदर पिछले चार पांस दिनों के अंदर केसेज कुछ बढ़े हैं आज के दिन पर जो हमारे पास कुल केसेज हैं 308 है और इन में 168 तबली की जमात से जुड़े हुए कोरोना पॉजिटिव के केसेज हैं प्रदेश के अंदर इसको हर अस्तर पर रोकने के लिए भारत सरकार की मदद से प्रभावी कदम उठाई जा रहे हैं जब कोरोना का पहला पॉजिटिव केस आया था तब उत्तर प्रदेश के अंदर एक भी लैब नहीं थी आज भारत सरकार के सयोग से उत्तर प्रदेश के अंदर दस टेस्टिंग लैब वर्तमान में सफलता पुरुवक कारे कर रही हैं कोविड नाइंटीन के खिलाब प्रदेश सरकार ने उत्तर प्रदेश कोविड केर फंड के स्थापना की है इसमें मान्य जन प्रतिनिधियों के साथ साथ समाज के विविन तबकों का ब्यापक समर्थन भी मिला है हम लोगों ने तै किया है कि कोविड केर फंड का उप्योग हम प्रदेश के अंदर टेस्टिंग फैसिलिटी को बढ़ाने में इसका उप्योग करेंगे कोविड लेवन वन लेवल टो लेवल थ्री के हॉस्पिटल की संख्या को बढ़ाने में इसका उप्योग करेंगे करोना के खिलाब जिन साहय कुप करोनों की आउस्थिकता है पी-पी, N95 मास्क, थ्री लियर मास्क, थर्मल एनलाइजर, इन सब के वेंटेलेटर्स, इन सब के मैनिफेक्चरिंग की प्रकृरिया को भी और आगे बढ़ाने की कारवाई के साथ प्रदेश सरकार निरंतर कारे कर रही है भारत सरकार के सयोग से हम लोगों ने अब तक करोना टेस्टिंग के दस लैप्स प्रदेश के अंदर अस्थापित किये हैं हम लोगों ने तैय किया है कि हम लोग प्रदेश के अंदर सभी मंदलिय मुख्याले के डिस्टिक हॉस्पिटल में करोना टेस्टिंग लैप्स की स्थापना करेंगे और इसकी कारवाई को तेजी के साथ आगे बढ़ाने के लिए हम लोगों ने यहां पर प्रमुक्षचिव चिकिस्सा सिक्सा को उनकी नित्रित्व में एक कमेटी का गठन करते वे इस प्रक्रिया को तेजी के साथ आगे बढ़ाया है प्रदेश के अंदर हमारे पास 24 गौवर्मेंट मेडिकल कॉलेजेज है दस में पहले से ही हमारे पास टेस्टिंग लैप्स है इनके अप्ग्रिडेशन की कारवाई करने के लिए भी निर्देश दिये गये हैं और साथि साथ 14 मेडिकल कॉलेजेज ऐसे हैं जहां पर अब तक COVID-19 के टेस्टिंग की कोई भी फैसलिटी नहीं है इन 14 Medical Colleges में भी COVID-19 Testing Facility स्थापित करने के लिए Labs स्थापित करने की प्रक्रिया को हम लोगों ने आगे वढ़ाने की ले निर्देश दिये हैं प्रदेश के सभी जन्पदों में 75 के 75 जन्पदों में COVID-19 की जाच के लिए Collection Center स्थापित हो सके इसको भी हम लोगों ने इस कारेकवाई को आगे वढ़ाने की कारवाई की है यानि कुल मिलाकर के अगर आप देखेंगे तो उत्तर प्रदेश के अंदर छे कमिस्टनरी मुख्याले ऐसे हैं जहां पर कोई Government Medical Colleges नहीं है वहाँ पर हम लोग प्रदेश सरकार की ओर से वहाँ पर एक टेस्टिंग लैप्स की अस्तापना करने की कारवाई हम उन सभी 6 के 6 जनपदों में करने जा रहे हैं जिसमें देवी पाटन मंडल में गोंडा में मिरजापूर मंडल में मिरजापूर के अंदर बरेली मंडल में बरेली के अंदर इसे परकार से मुरादाबाद मंडल में मुरादाबाद में वारानसी मंडल में बी एचू में एक लैब है लेकिन एक लैब वहां के हॉस्पिटल में भी बनाने की प्रक्रिया को आगे बढ़ाने के लिए हम लोगों ने कारवाई प्रारम की है एक वारानसी में और एक अलीगड में ये छे मंदली मुख्यालेों में सेस हमारे दस मेडिकल कॉलेजेज में जो एक फैसिलिटी पहले से मौजूद है इसको अपग्रेड करने की कारवाई के भी निर्देश दिये गए है लेवल थ्री की लैब्स वहां पे बनेंगी किसी भी प्रकार के वाईरस की चांच के साथ साथ उसकी रिसर्स की फैसिलिटी को आगे बढ़ाने के लिए भी ये सभी जनपत आगे कारे कर सकेंगे इस पर कारे करने के लिए कारयोजना बना दी गई है और तीसरे चरण में जो हमारी कारवाई साथ साथ स्प्रारम होई है कि जो 14 मेडिकल कॉलेजेज हैं अलग-अलग जनपतों में बनाए गए हैं जो फंक्सन में हैं इन सब में भी करोना टेस्टिंग की हम लोग लैप्स स्थापना करेंगे ये कारवाई हमारे प्रदेश के अंदर हम लोगों ने प्रारम की है इसके इलाबा सभी जनपतों में और एक जनपत में हम लोग कलेक्शन सेंटर बना करके इस प्रक्रिया को क्योंकि वहाँ पर जो भी एप्रिटस खरीतने होंगे जो भी एक्क्यूप्मेंट खरीतने हैं हमें विश्वास है क्या दर्णिया प्रधानमंत्री जी का इससी नित्रत्व है भारत को इस वैस्विक महामारी से पूरी तरह प्रोटेक्ट किया हुआ है लॉग डाउन की एक कारवाई एक सो तीस करोड़ लोगों के बेहतर स्वास्ते और सुरक्सित बहुतिशे के लिए बहुत महत्थूण है ब सभी लोग लॉट डाउन के इस अनुसासन को स्वेकार करें और सरकार के इस कदम में कदम से कदम मिला कर की आगे वढ़ेंगे तो सरकार किसी भी प्रकार की कोई कोताई नहीं छोड़ेगी जिससे किसी भी बेक्ति को कोई परेसानी हो हमने आज भी इस पस्ट निर्देश दिये हैं मैंने अप्तरप्रदेश के अपनी टीम 11 को इस बात के लिए पूरा निर्देश दिये हैं एक कहीं भी भोजन का संकट ना निपा है, दूसरा किसी भी प्रकार की उपचार में कहीं कोई स्थिलता न हो, इस पर भी युद्तस्तर पर कारे प्रारम हो, ये कारवाई पुरिप्रदेश के अंदर मुझे विश्वास है कि हम तैईस करोड जनता को करोना से बचाने के लिए आदिने प्रधान मंत्री जी के नित्रत्तों में जो अभ्यान प्रारम वहा है, निश्चिती उत्तर प्रदेश में इसको सबलता प्राप्त होगी